बिलासपूर जीला में एक वारफिर कोरोना का कहर देखने को मिल रहा है बिलासपूर के गुमार्मी स्थित पुलिस स्टेशन में एक साथ 12 पुलिस कर्मी कोरोना पॉजिटिव आ गए हैं जिसमें S.H. गुमार्मी भी शामिल हैं इसके साथ ही पुलिस स्टेशन में NDPS Act के तहट गिरिफतार के एक बेक्ती की भी करोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है बहीं गुमार्मी पुलिस स्टेशन के सभी करमचारियों के करोना पॉजिटिव आने के बाद इसे आगामी आदेशों तक सील कर दिया गया है और बिलासपुर सदर पुलिस स्टेशन को इसका चार्ज सौंपा गया है इस बात की जानकारी देते हुए जिला स्वास से अधिकारी डॉक्टर परविंदर से ने बताए कि गुमार्मी पुलिस स्टेशन से यह जानकारी मिली थी कि कुछ पुलिस कर्मी ऐसे लोगों के संपर्क में आये थे जो की कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जिसके बाद सभी 12 पुलिस कर्मियों सहित NDPS Act में गिरिफतार एक ब्यक्ति का रेपिड एंटिजम टेस्ट किया गया जिसमें सभी की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है बहीं इन में से कुछ एलिजिवल करोना मरीजों को होम आईसोलेट किया जाएगा जबकि कुछ को डेडिकेटेड कोबिड केर सेंटर में एडमिट किया जाएगा इस समय हमारे जिला में टोटल मिला के अभी तक 5095 केसिज हैं वो पॉजिटिव आज जोकी हैं और आज के दिन हमारे पास एकजार 28 केस हैं जो एक्टिव गेसिज हैं इन में 943 लोग ऐसे हैं जो होम आईसोलेशन में हैं और उनका इलाज घरों में चला हुआ है बाकी जो लोग हैं 43 लोग कोविड के सेंटर में और 25 ये डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर जो गुमारमी है वहाँ पे उनका इलाज चला हुआ है तो सेंप्लिंग तो डिस्टिक ब्लास्पूर में आज कल बहुत ज्यादा हो रही है हर रोज 500 या 600 के करीब हम RT-PCR के लिए सेंपल क्लेक्ट करते हैं इसके लाबर इतने ही सेंपल रैपिट एंटिजन मेथेड के दौरा अलग अलग हेल्थ इंस्टिशन में लिये जाते हैं तो इसी कड़ी में आज गुमारमी में पुलीस से हमें इंफर्मेशन में मिली थी के वहां पे कुछ पुलीस कर्मी थे जिनके पॉजिटिव पेशन्ट जो बाद में निकले उनके साथ कॉंटेक्ट हुआ था तो उसी को लेके फिर जब पुलीस सेंपलिंग की गी रैपिड तो यह तेरा पॉजिटिव केसा हैं अब यह तेरा लोगों को इलाज के लिए यहां तो हम होम आइसोलेशन के लिए जो इलिजिवल होंगे उनको होम आइसोलेशन में रखेंगे और बाप क्यों को कोविड के सेंटर में भेजा जाएगा तो यह लेटर्स था कि आज एक ही सुदस्राओा यहां तो हम बटन्या तो हम आएभ यहां जो यहां इंचे चाट शर्पट करकता कि आचे साहम हैं इंचे सेंटर्स थाष्चेस에 थाओीटय।